मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ, इस वीडियो में हम छः एग्जाम्पल लेंगे और छः एग्जाम्पल आपके सीधे दिमाग में घुसेंगे। तो इसे हल करने से पहले आप छोटी सी जानकारी को देख लीजिए। गाइज यहाँ पर ध्यान दीजिए, प्रतिशत कैसे निकालें। तो मेरे भाई अगर हम प्रतिशत को संधि विच्छेद करते हैं तो प्रति जोड़ सत होता है, यानी प्रति का मतलब प्रत्येक और सत का मतलब सौ, यानी प्रत्येक जगह हम सौ का उपयोग करेंगे। यानी जब कभी भी प्रतिशत लिखा हुआ आ जाएगा तो आपको समझ लेना है कि उस जगह पर हमें सौ लिखना ही लिखना है, ठीक है। और इस चिन्ह से प्रदर्शित करते हैं, ये जो चिन्ह आपको दिख रहा है इससे हम प्रदर्शित करते हैं, यानी ये जो चिन्ह है इसका मतलब क्या है, प्रतिशत लिखा हुआ है। तो ये चीज़ आप कभी डरिएगा भी नहीं और ये आप सबको पता भी होगा, ठीक है। तो चलिए पहला एग्जाम्पल यानी पहला क्वेश्चन को लेते हैं। गाइज पहला जो क्वेश्चन है कि तीस रुपया का दस प्रतिशत निकालें। तो अब आपको यहाँ पर ध्यान देना है, तीस रुपया का दस प्रतिशत निकालें तो आपसे पूछा भी जा सकता है यहाँ पर तीस की जगह पर एक हज़ार, दो हज़ार, बीस हज़ार, चालीस हज़ार कितना भी रहेगा, और कह दिया जाएगा कि बीस प्रतिशत निकालिए, साठ प्रतिशत निकालिए, पचास प्रतिशत निकालिए। तो आपको डरना नहीं है, ध्यान से देखिए। तीस रुपये का हमें क्या निकालना है, दस प्रतिशत। तो बस तीस रुपया लिख देंगे, गुना का चिन्ह लगाएंगे और कितना निकालना है दस, तो दस से गुना कर देंगे और बटा में, जी हाँ मेरे भाई, बटा में हम लिख देंगे सौ। बस सौ लिख दिए, जो जो कटेगा उसे काट दीजिए। तो जीरो जीरो से जीरो खत्म और ये जीरो से ये जीरो खत्म, बच गया तीन। तो यही आपका हो गया तीन आंसर, ठीक है। तो चलिए दूसरा एग्जाम्पल हम लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन जो है कुछ इस तरह का है कि अस्सी रुपया का बीस प्रतिशत निकालें। तो आपको मैं बार बार कह रहा हूं कि अस्सी रुपया की जगह पर यानी सौ रुपया, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, एक हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार कुछ भी आप ले सकते हैं। तो अब आप क्या कीजिए, अस्सी लिख दीजिए, का का मतलब हो जाएगा गुना का चिन्ह, और बीस है तो जितना प्रतिशत निकाला यानी बीस प्रतिशत निकालना है तो बीस लिख दीजिए। और आपको पता है कि प्रतिशत रहेगा यानी सौ का उपयोग होगा ही, तो बटा में करके और सौ का उपयोग कर दीजिए। तो जीरो जीरो से जीरो कट जाएगा और यहाँ से जीरो, ये जीरो खत्म, ये जीरो खत्म, बच जाएगा आठ और दो, तो कितना हो जाएगा आठ दूना के हो जाएगा सोलह। तो ये आपका सोलह आंसर हो चुका है, ठीक है। तो चलिए अब हम तीसरा एग्जाम्पल लेते हैं। इस तरह का है कि बीस प्रतिशत को, जी हाँ साथियों, बीस प्रतिशत को भिन्न के रूप में लिखें, यानी इस तरह से आपको लिखना है, यानी अंश और हर के रूप में लिखना है। तो अब आप क्या कीजिएगा, बस बीस से लिख दीजिए और बटा में सौ से भाग लगा दीजिए। तो जीरो जीरो से जीरो खत्म और ये दो पंजा दस, यानी यहाँ पर पाँच हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ एक बच जाएगा, तो एक बटा पाँच, यानी ये जो हो गया भिन्न के रूप में हो गया। तो बस यही हो गया आंसर, ठीक है। तो चलिए अब हम चौथा एग्जाम्पल लेते हैं। चौथा भी बस वही है कि चार सौ प्रतिशत को भिन्न के रूप में लिखें। बस चार सौ रुपया लिख दीजिए और बटा में सौ से भाग लगा दीजिए, कट रहा है काट दीजिए तो जीरो से जीरो खत्म हो गया, जीरो से जीरो खत्म और बच जाएगा चार बटा एक। तो चार बटा एक यानी ये भिन्न के रूप में हो गया, यानी ऊपर वाला अंश और नीचे वाला हर, तो ये भिन्न के रूप में हो गया, बस यही बन चुका है। चलिए पांचवा एग्जाम्पल इस तरह का है कि सात बटा दो यानी सात बटा दो को प्रतिशत में बदलना है, यानी परसेंटेज में बदलना है। तो अब आप क्या कीजिएगा, बस कॉन्सेप्ट सिंपल है, भाग दे रहे थे सौ से तो यहाँ पर आपको गुना कर देना है, जो जो कटेगा काट दीजिए। तो दो से हम सौ को काटेंगे तो पचास बार में ख़त्म, अब नहीं कटेगा, अब नहीं कटेगा तो यहाँ बच गया सात और यहाँ बच गया पचास, तो गुना कर दीजिए सात पच्चीस पैंतीस, यहाँ पर पैंतीस लिख दीजिए और ये जीरो बैठा दीजिए, तो इतना प्रतिशत हो गया। तो गाइज इस तरह से आप बना सकते हैं। और अगला जो प्रश्न है कुछ इस तरह का है कि नौ बटा पच्चीस को प्रतिशत में बदलें, तो बस नौ बटा पच्चीस हो गया। और कॉन्सेप्ट क्या है, प्रतिशत में बदलना है तो सौ से गुना आप कर दीजिए, जो जो कटेगा काट दीजिए, पच्चीस चौका सौ, यानी अब गुना कर देंगे तो नौ नौ चौका छत्तीस, यानी कितना हो जाएगा छत्तीस प्रतिशत। तो गाइज इस तरह से आप बना सकते हैं। इस वीडियो में हमने बहुत कुछ सीखा है और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा और ना पसंद आया हो तो डिसलाइक कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।